क्वेश्चन है, गाय की नस्ल गिर का प्रजनन केंद्र स्थापित है। तो रामसर अजमेर में स्थापित है गिर नस्ल की गाय का प्रजनन केंद्र। नेक्स्ट हमारा, राज्य में सर्वाधिक रसीले फल किस जिले में उत्पादित होते हैं? तो गंगानगर जिले में उत्पादित होते हैं सबसे रसीले फल। नेक्स्ट हमारा, सर्वाधिक चंदन के वन कहाँ मिलते हैं? तो राजसमंद में मिलते हैं सर्वाधिक चंदन के वन। नेक्स्ट हमारा, राज्य में खाची गांव में लाल गेहूं के लिए प्रसिद्ध है, यह किस जिले में है? तो पाली जिले के अंदर स्थित है खांची गांव में। नेक्स्ट हमारा, राज्य में उच्च न्यायालय कब स्थापित किया गया? तो उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में स्थापित किया गया था उच्च न्यायालय। नेक्स्ट हमारा, साइकिल निर्माण में भारत का विश्व में स्थान है। तो तीसरा स्थान है साइकिल निर्माण में भारत का विश्व में। नेक्स्ट हमारा, जल क्रीड़ा कहाँ की प्रसिद्ध है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द सभी की, मतलब बूंदी, उदयपुर और कोटा, इन तीनों की प्रसिद्ध है जल क्रीड़ा। नेक्स्ट हमारा, राज्य में लगभग ऊंट है। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है अट्ठावन परसेंट ऊंट पाए जाते हैं राजस्थान राज्य में। नेक्स्ट हमारा, अतुल्य राजस्थान के स्थान पर नया पर्यटन लोगो कब अपनाया गया था? तो एक जनवरी 2016 में नया पर्यटन लोगो अपनाया गया था। नेक्स्ट हमारा, किस झील का नमक सौ परसेंट शुद्ध प्राप्त होता है? तो पंचपदरा झील का जो नमक है वह हंड्रेड परसेंट शुद्ध प्राप्त होता है। नेक्स्ट हमारा, राजस्थान के विख्यात इतिहासकार जो समाज सुधारक भी थे, तो हरविलास शारदा थे, जो कि एक समाज सुधारक भी थे। नेक्स्ट हमारा, वह कौन सा प्रथम अंग्रेजी इतिहासकार था जिसने राजस्थान की जागीरी व्यवस्था पर लिखा है? तो कर्नल जेम्स टोड ने लिखा है। नेक्स्ट हमारा, सही है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द, उपरोक्त सभी सही है। मतलब हमीर मदमर्दन जयसिंह सूरी की रचना है, बिल्कुल सही है। हमीर महाकाव्य नयनचंद सूरी की रचना है, बिल्कुल सही है। हमीर हटे चंद्रशेखर की रचना है, तो ये ऑप्शन भी सही है। नेक्स्ट नंबर, संपूर्ण रेतीला मरुस्थल कहलाता है, तो इर्ग कहते हैं संपूर्ण रेतीले मरुस्थल को। नेक्स्ट नंबर, किस ग्रंथ के पांचवा वेद व उन्नीसवा पुराण कहा जाता है? तो वेली किशन रुक्मणी को कहा जाता है पांचवा वेद और उन्नीसवा पुराण कहा जाता है। नेक्स्ट नंबर, राज्य के रेगिस्तानी क्षेत्र का पौधा मोपेन मूलतः है किस देश का है? तो जिम्बाब्वे देश का है मोपेन पौधा। नेक्स्ट नंबर, कठपुतली बनाने में किस वृक्ष की लकड़ियों का प्रयोग किया जाता है? तो आडू वृक्ष की लकड़ियों का प्रयोग किया जाता है कठपुतली को बनाने में। नेक्स्ट नंबर, पिंडमांट का मैदान किस नदी बेसिन में स्थित है? तो बनास नदी बेसिन में स्थित है पिंडमांट का मैदान। नेक्स्ट नंबर, राजस्थान में 19वीं पशु गणना 2012 के अनुसार देश का कुल कितना प्रतिशत पशुधन है? तो ग्यारह पॉइंट सत्ताईस परसेंट पशुधन है। नेक्स्ट नंबर, खुरपका मुंहपका रोग किन पशुओं में पाया जाता है? तो गाय और बैल पशुओं के अंदर पाया जाता है खुरपका और मुंहपका रोग। नेक्स्ट नंबर, राजस्थान के किन अभ्यारण्य में हिमालय के बाद सर्वाधिक औषधि उपलब्ध है? तो जो सीता माता अभ्यारण्य है उसके अंदर सर्वाधिक औषधि उपलब्ध है। नेक्स्ट नंबर, अलवर को राजस्थान का स्कॉटलैंड किस कारण कहा जाता है? तो शराब उत्पादन के कारण कहा जाता है अलवर को राजस्थान का स्कॉटलैंड। नेक्स्ट नंबर, राजस्थान का कौन सा जिला 29 जुलाई 2005 को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से ई पेशी से जुड़ने वाला दूसरा जिला बन गया है? तो जोधपुर जिला बन गया है, जो कि ई पेशी के द्वारा जुड़ने वाला जिला बन गया है। नेक्स्ट नंबर, जयपुर के किस शासक के काल में जयपुर की चित्रकला शैली में विदेशी प्रभाव आया? तो जगत सिंह के शासनकाल में आया था जयपुर की चित्रकला में विदेशी प्रभाव। नेक्स्ट हमारा अलवर के किस शासक के काल में कामशास्त्र पर अधिकतर चित्र सर्वाधिक बने? तो शिवदान सिंह के शासन में बने थे। नेक्स्ट हमारा वल्लभ संप्रदाय के प्रवर्तक वल्लभाचार्य किस रचना से द्वैताद्वैत दर्शन का प्रतिपादन किया था? तो अणुभाष्य से किया था। नेक्स्ट हमारा रोट तीज पर्व किस संजाहे का है? तो जैनियों का है रोट तीज पर्व। नेक्स्ट हमारा काकुनी मंदिर समूह है किस जिले में स्थित है? तो बारह जिले में स्थित है काकुनी मंदिर समूह है। नेक्स्ट हमारा मोहनलाल सुखाड़िया के बाद सर्वाधिक कार्यकाल किस मुख्यमंत्री का है? तो भैरव सिंह शेखावत का है सर्वाधिक कार्यकाल। नेक्स्ट हमारा मदान बांध व जाडला बांध का सही युग्म है। तो मदान बांध तो भरतपुर में स्थित है और जाडला बांध अलवर में स्थित है। नेक्स्ट नंबर राजस्थान का सबसे ऊंचा मंदिर कौन सा है? तो जगतपुरा मंदिर है जो कि सबसे ऊंचा मंदिर है। नेक्स्ट नंबर राजस्थान का एकमात्र ऐसा मंदिर जो एक पिलर पर स्थित है तो गोविंद देव जी का मंदिर है जो कि एक पिलर पर स्थित है। नेक्स्ट नंबर गाय के दूध के रसगुल्ले कहाँ के प्रसिद्ध है? तो बीकानेर जिले के प्रसिद्ध है गाय के दूध के रसगुल्ले। नेक्स्ट नंबर बीकानेर का वन्य जीव शुभंकर किसे माना जाता है? तो बटबड़ पक्षी को माना जाता है। नेक्स्ट नंबर विनिर्माण से संबंधित कौन सा सेक्टर माना जाता है? तो इसे दूसरा सेक्टर माना जाता है। नेक्स्ट नंबर राजस्थान का दूसरा ताजमहल किसे कहा जाता है? तो अबली मीणी का जो महल है उसे दूसरा ताजमहल कहा जाता है। नेक्स्ट नंबर राजस्थान का पहला सिरेमिक उद्योग का स्थापित किया गया था तो बीकानेर जिले के अंदर स्थापित किया गया था पहला सिरेमिक उद्योग।
नेक्स्ट नंबर, राजस्थान का सबसे नवीनतम वन्य जीव अभ्यारण्य कौन सा है? तो बिसलपुर वन्य जीव अभ्यारण्य है, जो कि नवीनतम वन्य जीव अभ्यारण्य है। नेक्स्ट नंबर, बरेठा नाम से प्रसिद्ध झील किस जिले में स्थित है? तो भरतपुर जिले के अंदर स्थित है बरेठा नाम से प्रसिद्ध झील। नेक्स्ट नंबर, रणथंभौर के बाघों का जच्चा घर किसे कहा जाता है? तो रामगढ़ वन्य जीव अभ्यारण्य को कहा जाता है। नेक्स्ट नंबर, चंदनी चेरी मेला किस जिले में भरता है? तो बीकानेर जिले के अंदर भरता है चंदनी चेरी मेला। नेक्स्ट नंबर, भारत सरकार में अब तक कितने भारत रत्न दिए जा चुके हैं? तो 45 भारत रत्न दिए जा चुके हैं। नेक्स्ट नंबर, किस मंदिर में सावन भादो नामक कठाइयाँ रखी जाती है? तो करणी माता मंदिर में रखी जाती है। नेक्स्ट नंबर, किस लोक देवता का उपनाम भविष्य दृष्टा और चमत्कारी पुरुष भी है? तो मल्लीनाथ जी का उपनाम है। नेक्स्ट नंबर, राजस्थान राज्य की जल नीति को कब मंजूरी प्रदान की गई? तो 19 सितंबर 1999 ईस्वी के अंदर प्रदान की गई थी। नेक्स्ट नंबर, समस्त भारत का जोतों का आकार एक पॉइंट एक छः हेक्टेयर है। तो बताइए राजस्थान में जोतों का आकार क्या है? तो तीन पॉइंट जीरो सात हेक्टेयर है। नेक्स्ट नंबर, प्रणब मुखर्जी देश के तेरहवें राष्ट्रपति है। तो बताइए किस नस्ल की भैंस के दूध में वसा का प्रतिशत प्रणब मुखर्जी के क्रमांक में पाया जाता है? तो जो भदावरी नस्ल की भैंस है उसका जो दूध का जो वसा का प्रतिशत है वह उसका क्रमांक तेरह है। नेक्स्ट नंबर, वर्तमान राजस्थान में सर्वाधिक आलू का उत्पादन किस जिले में होता है? तो धौलपुर जिले के अंदर होता है सर्वाधिक आलू का उत्पादन। नेक्स्ट नंबर, वर्तमान राजस्थान में वित्त मंत्री श्रीमती वसुंधरा राजे सिंधिया झालरापाटन से विधायक है। तो बताइए हाल ही में इस स्थान पर कौन सा मेला चल रहा है? तो गोमती सागर मेला बढ़ता है झालरापाटन में। नेक्स्ट नंबर, विश्व में इन बेमिसाल प्रतिमाओं का क्रम सुमेलित नहीं है। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है option number C spring temple tower Buddha की ऊंचाई एक मीटर है, ये ऑप्शन गलत है। इसके अलावा शिवाजी स्टेच्यू की ऊंचाई एक सौ बानवे मीटर है, बिल्कुल सही है। स्टेच्यू ऑफ यूनिटी की ऊंचाई एक सौ बयासी मीटर है, बिल्कुल सही है। स्टेच्यू ऑफ लिबर्टी की ऊंचाई तिरानवे मीटर है, तो ये ऑप्शन भी सही है।